नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में। दोस्तों, आप Jio, Airtel, वोडाफोन, आइडिया किसी भी टेलीकॉम ऑपरेटर के यूज़र क्यों ना हो, यहाँ पर ट्राई की ओर से बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। दोस्तों, ट्राई के इस अपडेट से Jio, Airtel, वोडाफोन, आइडिया सभी टेलीकॉम के यूजर्स को यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो को जरूर से एंड तक देखेंगे, यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों ट्राई ने टेलीकॉम कंपनियों को रिचार्ज प्लान की वैलिडिटी को तीस दिन करने के आदेश दिए हैं। दोस्तों मोबाइल यूजर्स के लिए telecom regulatory authority of India यानी कि ट्राई ने टेलीकॉम कंपनियों को निर्देश देते हुए कहा कि सभी मोबाइल रिचार्ज प्लान की वैधता को अट्ठाईस दिन के बजाय तीस दिन किया जाए। साथ ही ट्राई ने कंपनियों को एक plan voucher, special tariff voucher, एक कॉम्बो वाउचर पूरे महीने की वैलिडिटी के साथ लाने को भी कहा है। दोस्तों गौर करने वाली बात यह है कि ट्राई के द्वारा करीब सात महीने पहले भी यह ऑर्डर लाया गया था, लेकिन किसी भी टेलीकॉम कंपनी ने निर्देशों का पालन नहीं किया। यही वजह है कि एक बार फिर से ट्राई की ओर से यह सूचना जारी की गई है। अगर दोस्तों टेलीकॉम कंपनियां ट्राई के इन निर्देशों का पालन करती है तो यूजर्स को साल में एक रिचार्ज कम करना पड़ेगा। अभी केवल अट्ठाईस या फिर इससे कम अवधि के रिचार्ज प्लान्स आते हैं, जिस कारण बारह महीने में यूजर्स को तेरह बार रिचार्ज करना पड़ता है। दोस्तों ट्राई ने इन निर्देशों का पालन करने के लिए कंपनियों को साठ दिनों का समय दिया है और मौजूदा रिचार्ज प्लान पर ट्राई को यूजर्स की ओर से लगातार शिकायत मिल रही थी कि ये टेलीकॉम ऑपरेटर्स एक महीने का रिचार्ज प्लान बताकर केवल अट्ठाईस दिनों की वैलिडिटी देती हैं। तो दोस्तों इसी संज्ञान को लेते हुए अब ट्राई ने यह कदम उठाया है। वैसे दोस्तों आपकी क्या राय है इस बारे में आप हमें कमेंट करके जरूर से बताइएगा इस वीडियो के नीचे। तो फिलहाल के लिए दोस्तों आज के वीडियो बस इतना ही, मिलते हैं बहुत ही जल्दी एक और नए वीडियो में एक नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद।